Techy Pawan academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएं।
Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में फिर से स्वागत है। आज का नया टॉपिक है बचत फलन क्या होता है, और इसी में हम देखेंगे स्वायत्त बचत फलन क्या होता है और प्रेरित बचत फलन क्या होता है। तालिका के माध्यम से और चित्र के माध्यम से दोनों तरीके से मैं आपको स्वायत्त बचत फलन, प्रेरित बचत फलन समझाऊंगा और उसकी हम डिटेल में चर्चा करेंगे। आइए देखते हैं इस टॉपिक को।
Welcome students, आज का टॉपिक है बचत फलन के घटक, स्वायत्त बचत फलन एवं प्रेरित बचत फलन। आइए देखते हैं इसे। बचत फलन का अर्थ, बचत और आय के मध्य पाए जाने वाले फलनात्मक संबंध को ही बचत फलन कहते हैं। यहां बचत फलन क्या दर्शा रहा है? दो चर। कौन कौन से दो चर? बचत और आय के मध्य जो संबंध दर्शाएगा उस फलन को ही हम क्या कहेंगे? बचत फलन। अर्थात ऐसा फलन जो बचत और आय के मध्य संबंध दर्शाए उसे हम बचत फलन कहते हैं। बचत और आय के मध्य धनात्मक संबंध होता है, और ये बचत फलन कैसा संबंध दर्शा रहा है बचत और आय में? धनात्मक संबंध। धनात्मक संबंध का मतलब क्या होगा कि अगर राष्ट्रीय आय बढ़ती है तो बचत भी क्या होगी? बढ़ेगी, और राष्ट्रीय आय अगर घटती है तो बचत भी क्या होगी? घटेगी। तो कहने का मतलब जब दोनों चर या तो बढ़े या दोनों चर घटे, ऐसे संबंध को हम क्या कहते हैं? धनात्मक संबंध। तो बचत फलन बचत और आय के मध्य कैसा संबंध दर्शाता है? धनात्मक संबंध। अब ये हमारा बचत फलन है, S बराबर minus S bar plus small S Y. ये S के ऊपर बार है, ठीक है। अब हम इसे देखते हैं, इसको टुकड़े करके हम देखेंगे कि क्या-क्या है। उससे पहले मैं आपको उपभोग फलन से बचत फलन का निरूपण बता देता हूं, ताकि आपको ध्यान रहे कि हमने बचत फलन कैसे निरूपण किया है। आप सभी जानते हैं कि y बराबर c plus S होता है, अर्थात आय, आय क्या होती है हमारी? आय अगर हम कहें तो आय बराबर होती है उपभोग प्लस बचत, ये हमारा आय होती है। कैसे होती है कि मान लीजिए मेरी सौ रुपए आय है तो मैंने साठ रुपए उपभोग कर दिया तो बचा कितने मेरे पास? चालीस रुपए बचे। तो ये देखिए साठ प्लस चालीस बराबर कितने होंगे? सौ। कहने का मतलब आय बराबर हमेशा व्यय होता है। तो ये व्यय उपभोग के रूप में भी मान लो और आप बचत के रूप में भी मान लो। तो कहने का मतलब y बराबर हमेशा क्या होता है? C plus S.
ठीक है, तो y बराबर c plus S होता है, तो s बराबर क्या होगा, y minus c, mathematics के अनुसार। ठीक है, और हमारा c उपभोग फलन, जो मैंने पिछले टॉपिक में आपको उपभोग फलन के बारे में संपूर्ण जानकारी दी थी, आप उसे जरूर देख ले। C बराबर होता है हमारा c bar plus B Y, जहां c बार है स्वायत्त उपभोग, b है एमपीसी और y है नेशनल इनकम। तो ये हमारा उपभोग फलन है। तो इस सूत्र में, कौन से सूत्र में, इस सूत्र में हम ये पुटअप करने जा रहे हैं वैल्यू, ये वाला सूत्र। तो S बराबर क्या हुआ, Y, ये मैंने ये Y ले लिया यहां से यहां, फिर ये माइनस का चिन्ह, ये मैंने माइनस का चिन्ह ले लिया, फिर मैंने कोष्टक लगा के जो C का मान, C का मान क्या है, C का मान है C bar plus B Y, ऐसे कैसे मैंने लिख दिया है C bar plus B Y. ठीक है, यहां तक हम पहुंच गए। फिर उसके बाद आता है, इसी को सॉल्व किया तो क्या बना, S बराबर Y minus, कोष्टक को खोला तो हमने क्या बना, ये C बार क्या बन गया, माइनस C बार, और ये प्लस बी वाई था, ये क्या बन जाएगा, माइनस का बी वाई। ठीक, यहां तक हो गया हमारा। फिर है S बराबर, अब हमने इसको रीअरेंज कर रहे हैं हम, यानी कि पोजीशन इसकी चेंज कर रहे हैं। माइनस सी बार को हमने पहले ले लिया है और ये प्लस का जो y था उसको हमने यहां लिख दिया है प्लस वाई, और माइनस वाई को माइनस बी वाई यहां लिख दिया है। ठीक है, उसके बाद हमने इसको क्या किया है, आगे हमने इसको किया है एस बार बराबर माइनस सी बार, ऐसे कैसे लिख दिया है। अब यहां देखिए, यहां पे भी y है और यहां पे भी y है, तो कॉमन आ जाएगा हमारा y, तो हमने प्लस वाई को कॉमन ले लिया है। और कोष्टक में क्या बचा, इस जगह बचा एक, फिर ये माइनस का चिन्ह बचा और यहां क्या बचेगा, b। तो इस तरह से हमारा ये कॉमन y आ गया। अब हम जानते हैं, क्या जानते हैं हम, कि एमपीसी बराबर एमपीएस बराबर होता है वन माइनस एमपीसी। हम क्या जानते हैं कि मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू saving, सीमांत बचत प्रवृत्ति कितनी होती है, वन माइनस एमपीसी के, जहां एमपीसी सीमांत उपभोग प्रवृत्ति है। तो एमपीएस को ही हम स्मॉल एस कहते हैं। ध्यान दें, एमपीएस को ही हम किस चिन्ह के द्वारा दर्शाएंगे, स्मॉल एस के द्वारा, और एमपीसी को किस चिन्ह के द्वारा दर्शाते हैं हम, स्मॉल बी के द्वारा। तो कहने का मतलब एमपीएस बराबर वन माइनस एमपीसी को हम कैसे लिख सकते हैं, स्मॉल एस बराबर वन माइनस बी, ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, यहां तक पहुंच गए। तो अब आप देखेंगे यहां वन माइनस बी है, ये देखिए ये वन माइनस बी, और यहां पे भी वन माइनस बी है, तो वन माइनस बी बराबर क्या हो जाएगा, small S. One minus B बराबर क्या हो जाएगा, स्मॉल एस। आप देखिए ये रहा वन माइनस बी, ठीक है, और ये रहा वन माइनस बी। तो हमने इस वन माइनस बी की जगह हम क्या लिख देंगे, ये स्मॉल एस। तो आप देखें नहीं, हमारी क्या हो जाएगा, ये समीकरण हमारा अब क्या हो जाएगा, एस बराबर ये रहा माइनस सी बार, ये माइनस सी बार लिख दिया हमने, फिर प्लस वाई तो प्लस वाई, और ये हमारा वन माइनस बी की जगह हमने क्या लिख दिया है, स्मॉल एस।
फिर हमने इसको कोष्टक को खोला तो हमारे पास क्या बन गया, S बराबर minus C bar plus small S Y. ठीक है, जहां माइनस सी बार को हमने माइनस एस बार बना दिया है। क्यों बना दिया है? क्योंकि आपने पहले मेरा जो उपभोग फलन वाला चैप्टर है, टॉपिक है, वो देखा होगा। हमेशा स्वायत्त उपभोग या स्वचालित उपभोग स्वचालित बचत के बराबर होता है। जितना स्वचालित उपभोग होता है उतनी ही स्वचालित बचत होती है। तो हमारा बचत फलन निकल कर क्या आ गया है, S बराबर minus S bar plus small S Y, इसे ही बचत फलन कहते हैं। तो ये तो है हमारा उपभोग फलन और ये है हमारा बचत फलन। तो इस तरीके से हम मैथमेटिकली उपभोग फलन से बचत फलन प्राप्त करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम, अब देखते हैं बचत फलन के घटक। आपने देख लिया बचत फलन क्या होता है। बचत फलन स्वायत्त बचत फलन माइनस एस बार और प्रेरित बचत फलन प्लस स्मॉल एस वाई का योग होता है। अब इन दोनों घटकों की हम चर्चा करते हैं। बचत फलन के घटक नंबर वन, स्वायत्त बचत फलन माइनस एस बार। स्वायत्त बचत को स्वचालित बचत भी कहते हैं। स्वायत्त बचत प्रयोज्य आय या राष्ट्रीय आय से स्वतंत्र होते हैं, अर्थात आय का स्वायत्त बचत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। कहने का मतलब राष्ट्रीय आय बढ़े या राष्ट्रीय आय घटे, लेकिन स्वायत्त बचत स्थिर रहती है। जितना स्वचालित उपभोग धनात्मक होता है, ध्यान देना, जितना स्वचालित उपभोग धनात्मक होता है उतनी ही स्वचालित बचत ऋणात्मक होती है, माइनस एस बार। अर्थात अगर वक्र में हम इसकी काउंटिंग करें तो सी बार बराबर माइनस एस बार होता है। अगर सी बार का मान प्लस के पचास है तो अगर सी बार बराबर प्लस पचास है तो माइनस पचास बराबर एस बार हो जाएगा, अर्थात एस बार का मूल्य माइनस पचास हो जाएगा। तो जितना सी बार धनात्मक होगा उतना ही एस बार क्या हो जाएगा, माइनस। ठीक है, तो यह है स्वायत्त बचत और स्वायत्त उपभोग में संबंध। अब आप देखें, हमने यहाँ ये स्वायत्त उपभोग वक्र लिया है, ये हमारा वाई एक्सिस है, ये ओ एक्सिस, एक्स एक्सिस और ये नेगेटिव पक्ष है, ये जीरो के नीचे नेगेटिव आ गया। तो स्वचालित उपभोग हमारा धनात्मक होता है, हमने पहले ही चर्चा कर ली है, उस वीडियो को जरूर देख लें। ये ओ जी हमारा स्वायत्त उपभोग वक्र है जो कि कांस्टेंट है, स्वचालित उपभोग हमारा कांस्टेंट रहता है, और जितना ओ जी स्वायत्त उपभोग प्लस में है उतना ही ओ जी वन स्वायत्त बचत हमारी नेगेटिव में है। इसीलिए ये हमारा माइनस एस बार जो है दिख रहा है, इसे ही हम स्वायत्त बचत वक्र कहते हैं। और ये कितना है मैं आपको फिर से बता दूं, हमारा ओजी एरिया किसके बराबर है, ओजी वन के।
ओजी का मतलब है स्वायत्त उपभोग और ओजी वन का मतलब है स्वचालित बचत, जो कि मैंने आपको पहले बता दिया है, दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं, बस ये धनात्मक होता है और ये ऋणात्मक, संख्या में दोनों बराबर होंगे। जितना ओजी धनात्मक होता है उतना ही ओजी वन ऋणात्मक होगा। ठीक, तो निष्कर्ष क्या निकलता है? सी बार बराबर हमेशा माइनस एस बार होता है। उपभोग के आय से अधिक होने पर पुरानी बचत में से खर्च किया जाता है, उसे अबचत कहते हैं। ये टॉपिक है, ये माइनस एस बार क्या बताता है? अबचत दिखाता है। अबचत क्या होती है? जब हमारी आय कम हो और हमारा खर्च जाता हो तो हम उस खर्चे को कहां से करेंगे? हम उस खर्च कर, करेंगे, हम हमने जो पुरानी बचत कर रखी थी, पुराने पैसे बचा रखे थे, हम उसको खर्च करेंगे। तो हमने क्या किया? बचत तो की नहीं, बल्कि पुरानी बचत का उपयोग और कर लिया, तो इसे ही डिससेविंग या अबचत कहते हैं। यहां आय का शून्य होना जरूरी नहीं है, जबकि आय के शून्य होने पर जीवन जीने के लिए आवश्यक उपभोग पुरानी बचतों में से किया जाता है, उसे स्वचालित बचत कहते हैं। ध्यान रखना, अबचत के लिए आय का जीरो होना जरूरी नहीं है। अबचत उसे कहते हैं जब उपभोग आय से अधिक हो। मान लो मेरी आय सौ रुपए है और मेरा उपभोग है डेढ़ सौ रुपए, तो इसे तो हम कहेंगे डिससेविंग। ध्यान दो, मान लीजिए मेरी आय बराबर है सौ रुपए और मेरा उपभोग बराबर है मान लीजिए एक सौ पचास रुपए, तो पचास रुपए कित, कितना ज्यादा हुआ? पचास रुपए ज्यादा हुआ ना, तो इसे हम क्या कहेंगे? अबचत या डिससेविंग। ठीक है, जबकि स्वचालित बचत अलग चीज होती है। स्वचालित बचत क्या होती है? आय का स्तर उस वक्त शून्य होता है। स्वचालित बचत और अबचत में अंतर होता है। स्वचालित बचत में आय जीरो होती है और उस वक्त हम क्या करते हैं? जीवन जीने के लिए आवश्यक वस्तुओं को खरीदते हैं और पुरानी वस्तुओं का प्रयोग करते हैं, तो उसे हम स्वचालित बचत कहते हैं। दोनों ही स्थिति में ध्यान दे, अबचत हो या स्वचालित बचत हो, स्वचालित बचत या अबचत, दोनों ही केस में पुरानी बचतों का प्रयोग किया जा रहा है। पुरानी जो बचत है हमारी, उसका प्रयोग करके ही हम खर्च करना है, लेकिन दोनों में अंतर क्या है? अबचत में आय का स्तर जीरो होना जरूरी नहीं है, जबकि स्वचालित बचत में आय का स्तर जीरो होता है, उस लेवल पर उसकी काउंटिंग होती है। तो ये मेन डिफरेंस है अबचत और स्वचालित बचत में। अब हम देखते हैं इस डायग्राम को, मैं एक बार और बना के दिखा देता हूं आपको, ताकि आपको ध्यान रहे कैसे बनाया है हमने डायग्राम। ये देखिए, मैं इधर ही बना देता हूं इसको।
ये देखिए हमने ऐसे लिया है इस वक्र को, एकदम सीधी लाइन खींचनी है आपको, ठीक है ना। मेरा हाथ थोड़ा हिल रहा है, आप ध्यान रखें, स्केल से करें। तो ये हमारा वाई ओ एक्स है, ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव होता है। तो ये हमने जी बिंदु लिया था यहाँ और ये इसको हमने सी बार कहा है, और जितना ये, ये वाला एरिया है ओ जी, उतना ही हमको क्या लेना है, ओ जी वन। तो ये हमने जी वन ले लिया और ये हमारी क्या हो गई, माइनस की एस बार, यानी कि सी बार बराबर माइनस एस बार हो गया। ये हमारा स्वचालित उपभोग है, वक्र है, और ये हमारा स्वचालित बचत वक्र है। अब हम इसकी तालिका देखते हैं। तालिका क्या कह रही है, आय स्तर वाई है और स्वचालित बचत माइनस एस बार। आप देखें आय का स्तर जीरो हो या सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ, आय का स्तर कोई भी हो, लेकिन स्वचालित बचत कितनी है, कांस्टेंट माइनस चालीस, माइनस चालीस, माइनस चालीस। अच्छा, खास बात, अगर स्वचालित बचत माइनस एस बार बराबर कितना है, माइनस चालीस, तो सी बार बराबर क्या होगा, प्लस के चालीस, जो कि मैं पहले ही बता चुका हूं कि सी बार और एस बार में क्या संबंध होता है कि जितना एस बार माइनस में होता है उतना ही सी बार प्लस में होता है। तो आप देख सकते हैं आय बढ़े या घटे या इवन जीरो हो जाए तब भी स्वायत्त स्वचालित बचत या स्वायत्त बचत हमारी चालीस ही रहेगी माइनस की, ये हमेशा माइनस रहती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आता है दूसरा पॉइंट, प्रेरित बचत फलन, जिसे हम प्लस स्मॉल एस वाई कहते हैं। प्रेरित बचत राष्ट्रीय आय का धनात्मक फलन होती है। जैसे बचत फलन होता है राष्ट्रीय आय का धनात्मक फलन, वैसे ही सेम उसी तरह प्रेरित बचत भी आय का धनात्मक फलन ही होता है। अर्थात राष्ट्रीय आय बढ़ने पर प्रेरित बचत बढ़ती है और राष्ट्रीय आय घटने पर प्रेरित बचत घटती है, और राष्ट्रीय आय के शून्य होने पर प्रेरित बचत शून्य हो जाती है। कहने का मतलब वाई बढ़ेगा तो प्रेरित बचत जो है वो हमारी क्या होगी, प्रेरित बचत वो भी बढ़ेगी, और आय बढ़े घटेगी तो प्रेरित बचत भी हमारी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। इवन वाई बराबर शून्य होगा तो प्रेरित बचत भी हमारी क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। तो ये इसमें संबंध होता है। प्रेरित बचत फलन का ढाल ही प्लस एस या एमपीएस कहलाता है। एमपीएस का मतलब मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू saving, अर्थात सीमांत बचत प्रवृत्ति। सीमांत बचत प्रवृत्ति को ही प्रेरित बचत फलन का ढाल कहते हैं और इसे बचत फलन का ढाल भी कहते हैं। अर्थात निष्कर्ष क्या निकलता है, निष्कर्ष निकलता है प्रेरित बचत फलन, प्रेरित बचत फलन तथा बचत फलन दोनों का, दोनों का ही ढाल एमपीएस होता है। ये निष्कर्ष निकलता है इसका, ठीक है। ये नोट कर लेना, प्रेरित बचत फलन तथा बचत फलन दोनों का ही ढाल क्या होता है? एमपीएस। आगे बढ़ते हैं। ये हमारा प्रेरित बचत वक्र है, आप देख सकते हैं प्लस स्मॉल एस वाई मूल बिंदु से स्टार्ट हो रहा है और बिल्कुल धनात्मक ढाल वाला है। आप देख सकते हैं ए बिंदु क्या दिखा रहा है, ए बिंदु बता रहा है कि प्रेरित बचत ओजी है और राष्ट्रीय आय का स्तर ओ वाई है। जैसे ही राष्ट्रीय आय का स्तर ओ वाई से बढ़कर ओ वाई वन हुआ, प्रेरित बचत भी ओजी से बढ़कर कितनी हो गई है? ओ एच। और हम कहां पहुंच गए हैं? ए बिंदु से बी बिंदु की ओर। कहने का मतलब आय बढ़ी तो प्रेरित बचत बढ़ी। और ऐसे ही अगर बी बिंदु से ए बिंदु की तरफ आते हैं तो क्या होगा? बी बिंदु से अगर एक बिंदु की तरफ आएंगे तो आय घटेगी और प्रेरित बचत भी घट जाएगी। तो इस तरह से होता है। प्रेरित बचत फलन का ढाल एमपीएस होता है। चूंकि एमपीएस स्थिर होती है इसलिए प्रेरित बचत वक्र मूल बिंदु से गुजरने वाली एक सरल रेखा के रूप में होता है। तो आप देख सकते हैं ये एक सरल रेखा के रूप में है। बचत वक्र हमारा इस तरह का नहीं है। किस तरह का? इस तरीका का नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जो स्मॉल एस है इसका मान क्या है? कांस्टेंट है। कांस्टेंट है, स्थिर है। स्मॉल एस का मतलब एमपीएस। एमपीएस का मान क्या है? कांस्टेंट। इस कारण से ये पूरा का पूरा प्रेरित बचत फलन एक सरल रेखा के रूप में बदल गया है। अब हम इसकी टेबल देखते हैं। तो ये हमारा आय का स्तर है वाई, ये हमारी एमपीएस का मान है। हमने मान लिया कि एमपीएस बराबर 0.4 है और प्रेरित बचत हम कैसे निकालेंगे? स्मॉल एस को गुणा करेंगे वाई से। तो हमारा वाई का स्तर ये रहा जीरो, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ। और हमारी एमपीएस का मान हमने कितना माना है? 0.4, 0.4, 0.4, हर जगह कांस्टेंट। और अब हम प्रेरित बचत निकालेंगे तो वो कैसे निकलेगी? सिंपल सी बात है, हमें गुणा करना है आय को और स्मॉल एस को, यानी कि आय के स्तर को और एमपीएस को गुणा कर देंगे तो प्रेरित बचत आ जाएगी। 0.4 को 0 से गुणा किया तो मान कितना आया? 0, ठीक है। और 100 को गुणा किया किससे? 0.4 से तो मान कितना आया? 40। 200 इंटू जीरो पॉइंट चार अस्सी, तीन सौ इंटू जीरो पॉइंट चार एक सौ बीस, चार सौ इंटू जीरो पॉइंट चार एक सौ साठ और पांच सौ इंटू जीरो पॉइंट चार दो सौ। इस तरीके से हमने ये प्रेरित बचत निकाली है। ये हमारा इस तरीके से कार्य हो गया। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं टेबल हमारी कैसे बनाई है हमने प्रेरित बचत की। इन दोनों टेबलों का गुणा करके ये प्रेरित बचत की टेबल हमने बनाई है। अब हम आगे बढ़ते हैं।
ये हमारी बचत तालिका है। बचत तालिका को बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एस बार बराबर एस बराबर S bar plus small S Y, यानी कि जो स्वायत्त बचत है माइनस एस बार और जो प्रेरित बचत है अगर उसको जोड़ दिया जाएगा तो हमारे पास कुल बचत आ जाएगी। ये हमारा आय का स्तर है वाई जीरो सौ दो सौ तीन सौ चार सौ पांच सौ। स्वायत्त बचत हमने कितनी मानी थी अभी थोड़ी देर पहले, माइनस चालीस, तो ये हर जगह मैंने माइनस चालीस लिख दी है। एमपीएस कितना माना था हमने जीरो पॉइंट चार, तो ये जीरो पॉइंट चार लिख दिया है। प्रेरित बचत हमारी कितनी आई थी, हम यहां से वापस भी निकाल सकते हैं, ये वाई का स्तर और अगर एमपीएस को हम गुणा करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगी, प्रेरित बचत आ जाएगी वापस से। तो ये हमारे पास प्रेरित बचत कितनी आ गई है, जीरो, चालीस, अस्सी, एक सौ बीस, एक सौ साठ और दो सौ। और बचत कैसे निकालेंगे हम, बचत निकालने के लिए हम करेंगे स्वायत्त बचत ये वाली टेबल, ठीक है, और प्रेरित बचत ये वाली टेबल, इन दोनों का जब योग करेंगे, जोड़ेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, बचत या कुल बचत। तो जैसे माइनस चालीस प्लस जीरो बराबर कितना होगा, माइनस चालीस, फिर माइनस चालीस और प्लस चालीस कितना हुआ, जीरो, ठीक है, फिर है माइनस चालीस और प्लस के अस्सी बराबर प्लस के चालीस, माइनस चालीस प्लस एक सौ बीस बराबर प्लस एक सौ प्लस अस्सी आ गए, और ऐसे ही माइनस चालीस प्लस एक सौ साठ बराबर एक सौ बीस, और अंत में माइनस चालीस प्लस दो सौ बराबर एक सौ साठ। तो इस तरीके से हमने बचत कैसे निकाली है, बचत होती है हमारी minus S bar plus small S Y, इन दोनों का योग ही हमारी बचत कहलाती है। तो ये हमने बचत तालिका बना ली। अब हम आगे बढ़ते हैं। बचत वक्र बराबर स्वायत्त बचत वक्र प्लस प्रेरित बचत वक्र होता है। बचत वक्र क्या होता है, जैसे बचत की तालिका किसका योग थी, बचत की तालिका स्वायत्त बचत तालिका और प्रेरित बचत तालिका का योग थी, वैसे ही बचत वक्र भी क्या होगा, स्वायत्त बचत वक्र और प्रेरित बचत वक्र का योग। आप देख सकते हैं ये हमारा वाई ओ एक्स पॉइंट है, ये हमारी क्या है, प्रेरित बचत वक्र। प्रेरित बचत वक्र कहां से स्टार्ट हो रहा है आप देख सकते हैं, मूल बिंदु से स्टार्ट हो रहा है, ओ बिंदु से, और ये प्लस स्मॉल एस वाई ये हमारा प्रेरित बचत वक्र है। और ये ओ जी हमारी क्या है, स्वायत्त बचत, ओ जी क्या है हमारी स्वायत्त बचत। तो ये माइनस एस बार हमारा स्वायत्त बचत वक्र हो गया, प्लस स्मॉल एस वाई हमारा प्रेरित बचत वक्र हो गया। जब इन दोनों को जोड़ा तो क्या निष्कर्ष निकला कि जीरो में अगर ओजी जोड़ोगे, मान लो अगर हम यहां से स्टार्ट करें तो बचत क्या होगी, बचत होगी एस बराबर minus S bar plus small S Y. तो माइनस का एस बार कितना है जीरो लेवल पे, माइनस का एस बार है जीरो लेवल पे ओजी, ठीक है। और y का स्तर क्या है? जीरो, तो y का स्तर जीरो है तो ये टर्म क्या हो जाएगी? जीरो। तो आंसर कितना आ जाएगा? S बराबर ओजी, यानी कि जब आय बराबर जीरो हो तब S कितनी होगी? ओजी। तो ये आय के जीरो स्तर पर यहां से स्टार्ट होगा बचत वक्र। कहने का मतलब बचत हमेशा स्वचालित बचत के पॉइंट से ही स्टार्ट होगी। तो ये बचत वक्र है हमारा जो जी बिंदु से स्टार्ट हो रही है और ये यहां से काटते हुए एक्स एक्सिस को ऊपर निकल गई है। खास बात ध्यान दें, प्रेरित बचत वक्र और बचत व स्वाय ये बचत वक्र दोनों ही समानांतर है। ये देखिए दोनों ही समानांतर है, आप देख सकते हैं दोनों ही पैरेलल हैं। क्यों है ये दोनों पैरेलल? क्योंकि इन दोनों का ही ढाल क्या है? एमपीएस है। दोनों का ही ढाल क्या है? एमपीएस। प्रेरित बचत वक्र इसका ढाल भी क्या है? एमपीएस। और कुल बचत वक्र इसका ढाल भी क्या है? एमपीएस। तो जब दोनों का ढाल सेम है तो उसे हम क्या कहते हैं? पैरेलल या समानांतर वक्र। इसीलिए जैसे सेम ये एस वक्र कैसे बना है, जैसे सेम ये था स्मॉल एस वाई वक्र, प्रेरित बचत वक्र, सेम ऐसा का ऐसा जी बिंदु से स्टार्ट होकर हमारा बचत वक्र बनता है। प्रेरित बचत वक्र आपने देख लिया, मैं इसका एक बार सैंपल और बना के दिखा देता हूं हमने कैसे किया है इसको। तो दिखाते हैं हम इसको, देखिए एक बार, ये हमने ऐसे लाइन ड्रॉ की, ठीक है, और ये हमने इस तरह से काम किया है, वाई ओ और ये एक्स हो गया हमारा, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया है, प्लस स्मॉल एस वाई, ये हमारा प्रेरित बचत वक्र बना दिया हमने। और ये हमने क्या बना दिया अपना, ये हम हमने बना दिया माइनस एस बार, यानी कि स्वायत्त बचत का वक्र, स्वायत्त बचत वक्र बना दिया है। और इन दोनों को जोड़ेंगे हम, तो कैसे जोड़ेंगे हम इनको, आप देख सकते हैं ये ओजी है, तो जितना ओजी स्वायत्त बचत है हमें यहीं से स्टार्ट करना है और सेम सेम ये वाला वक्र कौन सा, प्रेरित बचत वक्र हमें यहां से बना देना है बस, और कुछ नहीं करना। बस ये ध्यान रखना दोनों पैरेलल होने चाहिए। तो यही हमारा बचत वक्र कहलाएगा, बचत वक्र, जो कि S बराबर minus S bar plus small S Y करके हमने बनाया। ठीक है, आप स्केल की सहायता से बनाएंगे तो एकदम सही बनेंगे। अब आगे आते हैं हम लोग, प्रेरित बचत वक्र और बचत वक्र दोनों का ही ढाल एमपीएस होता है, इसलिए दोनों ही वक्र एक दूसरे के समानांतर पैरेलल होते हैं, जो कि मैं आपको बता चुका हूं, ये दोनों का अंतर हमेशा सेम रहेगा। ठीक है, अब यहाँ ब्रेक इवन पॉइंट देख लेते हैं हम। ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है अर्थव्यवस्था का? अर्थव्यवस्था में ब्रेक इवन पॉइंट या सम स्तर बिंदु या सम विच्छेद बिंदु उसे कहते हैं जहां आय और उपभोग दोनों बराबर हो अथवा बचत जहां शून्य हो। तो आप देख सकते हैं ये हमारी y वाली रेखा है, y बराबर ए एस वक्र जो मूल बिंदु से स्टार्ट हो रहा है, y राष्ट्रीय आय का बता रहा है ये। ये हमारा उपभोग वक्र है जो C बार से स्टार्ट हो रहा है और ये C बना है ओ सी बार। ये जो एरिया है ये स्वायत्त उपभोग है और ये हमारा C बना है, C यानी कि उपभोग वक्र। C क्या होता है? C बराबर C bar plus B Y होता है। अब जहां Y और C दोनों बराबर है, कहां है दोनों बराबर? K बिंदु पर, तो उससे हम एक रेखा नीचे खींच रहे हैं। तो जहां Y और C बराबर होंगे वहां क्या होगा? बचत शून्य होती है। हम जानते हैं जहां Y और C दोनों बराबर होते हैं वहां बचत क्या होती है? शून्य। और ये हमारा बचत वक्र इस तरीके से। तो ये के बिंदु ही अर्थव्यवस्था का ब्रेक इवन पॉइंट या समविच्छेद बिंदु कहलाता है। ये के पॉइंट भी कह सकते हैं और ये वाई पॉइंट भी कह सकते हैं, दोनों ही बात एक ही है, क्योंकि के बिंदु हो या वाई बिंदु हो दोनों पे ही एक मान है। कौन सा मान? Y बराबर सी और एस बराबर जीरो, दोनों ही इसी आय स्तर पर। तो इसलिए इसे हम अर्थव्यवस्था का ब्रेक इवन पॉइंट कहते हैं। आप इस चित्र को अच्छी तरह देख लें। इधर हमने बचत और उपभोग लिए, ये इधर हमने राष्ट्रीय आय लिए। ये ध्यान दें, ये अबचत है जहां हमने देखा कि उपभोग ज्यादा है आय से, इस कारण से पुरानी वस्तुओं का प्रयोग किया जा रहा है। इसलिए ये जो एरिया है ना, ये वाला लाइन डॉट डॉट खिंचा हुआ है, ये है अबचत हमारी। यहाँ बचत ऋणात्मक है, वाई बिंदु पर बचत जीरो हो गई है और उसके आगे बचत धनात्मक हो गई है। तो इस तरीके से हमारा ये कंप्लीट टॉपिक होता है। आप इस टॉपिक को देखें अच्छी तरह। आपको बचत तालिका, बचत वक्र, प्रेरित बचत वक्र, इसके अलावा प्रेरित बचत फलन हमने बताया, स्वायत्त उपभोग वक्र हमने किया, स्वायत्त बचत फलन हमने कर लिया है, बचत फलन के घटक किए थे हमने, और हमने ये भी देखा था कि सूत्र के माध्यम से सिद्ध कीजिए। ये प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि सिद्ध कीजिए S बराबर minus S bar plus small S Y होता है, तो आपको ऐसे ही सिद्ध करना होगा। तो इसमें कई प्रकार के प्रश्न आ चुके हैं। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो, टॉपिक अच्छा लगा हो, तो चैनल को जरूर Subscribe करें। बहुत बहुत धन्यवाद।